नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों ये जो हैंडसेट आप हमारे हाथ में देख रहे हैं samsung ब्रांड का है। यहाँ देखिए ऊपर की तरफ samsung की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है Samsung Galaxy M10। ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर है Samsung Galaxy M10। Okay, और दोस्तों डिवाइस हमारी ऑन है और डिवाइस में प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि डिवाइस हमारी pattern lock है। ठीक है, मैं सिंपल यहाँ से डिवाइस को अनलॉक करता हूँ और ये देखिए ड्रा अनलॉक पैटर्न, और आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी pattern lock है। ओके, तो दोस्तों अगर आप Samsung Galaxy M10 use कर रहे हैं और आपकी डिवाइस पे किसी भी टाइप का लॉक लगा हुआ है, pattern lock, pin lock या password lock, किसी भी टाइप का लॉक लगा हुआ है, तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से आप घर बैठे-बैठे अपने Samsung Galaxy M10 को अनलॉक कर पाएंगे। किसी भी टाइप का लॉक लगा हुआ हो बहुत आसानी से रिमूव कर पाएंगे। ओके, अब यहाँ दोस्तों डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले इसे पावर ऑफ करना होगा। ठीक है, तो यहाँ हम पावर बटन को प्रेस करके डिवाइस को पावर ऑफ कर लेते हैं। लेकिन यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। यहाँ पे लिखा है draw pattern to turn off phone. Okay, यानी कि आपको सबसे पहले ये पैटर्न ड्रा करना होगा तब जाके आपकी डिवाइस पावर ऑफ होगी। अगर आपको ये पैटर्न नहीं पता है तो आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाएंगे। ओके, तो कैसे इस डिवाइस को अनलॉक किया जाए, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, बने रहिए हमारे इस वीडियो में और इस वीडियो को देखने के बाद आप 100% अपने Samsung Galaxy M10 को अनलॉक कर पाएंगे। ठीक है, तो अब आते हैं दोस्तों डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आएंगे दोस्तों तो आपको तीन बटन देखने को मिलेगी। बिल्कुल ऊपर की तरफ देखिए तो वॉल्यूम अप है, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ आपको ये पावर बटन देखने को मिलता है। ओके, अब इस डिवाइस को अनलॉक करने का जो मेथड है, सबसे पहले इसका मेथड मैं आपसे शेयर कर देता हूं और उसके बाद ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। ठीक है, आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन तीनों बटन को एक साथ प्रेस करना है 10 सेकेंड के लिए। ठीक है, ध्यान से सुनिए, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन तीनों बटन को 10 सेकेंड के लिए प्रेस करना है। ठीक है, 10 सेकेंड के बाद आपकी डिवाइस ऑटोमेटिकली पावर ऑफ हो जाएगी। ठीक है, और जैसे ही पावर ऑफ होगी आप तीनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे और तुरंत, बिल्कुल तुरंत वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर देंगे। ठीक है, तो आपकी डिवाइस recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। ठीक है, अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। ठीक है, अब यहां देखिए दोस्तों डिवाइस हमारी ऑन है। ओके, और ये रहा वॉल्यूम अप डाउन और पावर बटन, मैंने तीनों बटन को एक साथ प्रेस किया, 10 सेकेंड के लिए प्रेस करके रखेंगे, हमारी डिवाइस पावर ऑफ हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस पावर ऑफ हुई, मैंने तुरंत वॉल्यूम अप और पावर बटन को प्रेस कर दिया। ओके, और आपको ऐसे ही कंटिन्यू प्रेस करके रखना है और आपकी डिवाइस recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो में, ये देखिए डिवाइस हमारी recoverymode पे एक्टिव हो गई। ठीक है, और अब आप अपनी दोनों फिंगर यहां से हटा लें। ओके, अब ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, ये जो डिवाइस है पूरी तरह से recoverymode पे एक्टिव हो गई है। ठीक है, ऊपर की तरफ ध्यान से देखिए लिखा है एंड्रॉयड रिकवरी। ठीक है, अब चूंकि दोस्तों डिवाइस को आपको अनलॉक करना है तो आपको सिंपल जाना होगा वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो बहुत आसान है, वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करके आप चले आइए वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे। ओके, हम आ गए वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे। अब यहाँ पे हमको ओके करना है, तो ओके करने के लिए आपको ये सिंपल पावर बटन को एक बार प्रेस करना होगा। जैसे ही पावर बटन को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, नो एस, ठीक है। तो आपको सिंपल जाना है एस पे, तो वॉल्यूम डाउन बटन की हेल्प से आप चले आए यस पे, ठीक है। यस पे आने के बाद आपको ओके करना है, तो ओके करने के लिए आपको पता है पावर बटन को एक बार प्रेस करना होगा। और यहाँ नीचे की तरफ देखिए दोस्तों, कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको ये मैसेज आएगा डेटा वाइप कंप्लीट। ये देखिए डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आपको आ जाएगा, ठीक है। और ऊपर की तरफ देखिए लिखा हुआ है रिबूट सिस्टम नाउ, यानी कि सिस्टम को रिबूट करिए। तो सिस्टम को रिबूट करने के लिए आपको पावर बटन को एक बार प्रेस करना होगा और यहाँ आपकी डिवाइस Samsung Galaxy M10 पूरी तरह से रिबूट हो जाएगी, यानी कि रिस्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए model number Samsung Galaxy M10। Okay, तो दोस्तों डिवाइस हमारी रिबूट हो चुकी है और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से चालू होने तक। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से चालू होगी, एक्टिव होगी, तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो चुकी होगी। दोस्तों इस मेथड को बोलते हैं hard reset. और मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने Samsung Galaxy M10 को बहुत आसानी से hard reset करके किसी भी टाइप का lock, pattern lock, pin lock या password lock remove कर पाएंगे। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, helpful लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप अपना प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल के प्रति बनाए रखिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम हो दोस्तों, तो आप हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम टाइप करिए, अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो यहाँ दोस्तों डिवाइस को हमने hard reset किया है, तो डिवाइस चालू होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपको यहाँ पे पेशेंस रखना होगा। अब यहाँ देखिए दोस्तों डिवाइस हमारी चालू होने वाली है, स्टार्टिंग एंड्रॉयड, और यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल होंगे, तो आपको यहाँ थोड़ा सा वेट और करना होगा। ये देखिए इंस्टॉलिंग एप्लीकेशन, तो थोड़ा सा वेट और आपको करना है यहाँ पे।
और ये देखिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है, चालू हो चुकी है। और जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव होगी, चालू होगी, तो आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। ओके, और अब हमें करना क्या होगा, सिंपल ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो चलिए ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट कर लेते हैं। हम सिंपल ये जो एरो है ब्लू कलर का, हम इस पर क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ से I have read इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट, ओके, यहाँ से स्किप, आप यहाँ से स्किप करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट, ठीक है। और यहाँ से देखिए स्किप का ऑप्शन है तो आपको स्किप करना है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट, मोर, मोर, एक्सेप्ट। उसके बाद आप यहाँ से चाहें तो पैटर्न, पिन या पासवर्ड अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं इस ऑप्शन को यहाँ से स्किप करूंगा, नॉट नाउ पे क्लिक करूंगा, स्किप एनीवे, उसके बाद नेक्स्ट, स्किप, स्किप, और फाइनली ऑल डन का मैसेज आ गया। यहाँ पे फिनिश है, हमें फिनिश कर देना है। और ये देखिए दोस्तों, जैसे ये एंड्रॉयड सेटअप मैंने पूरी तरह से कंप्लीट किया, आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से एक्टिव हो गई, अनलॉक हो गई, और अब यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। ओके, तो दोस्तों कैसी लगी मेरी वीडियो और ये ट्रिक? दोस्तों अगर मेरी वीडियो और ये ट्रिक आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो दोस्तों प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और साथ ही साथ दोस्तों अपना प्यार और सपोर्ट आप हमारे चैनल के प्रति बनाए रखिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.